हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में हम पांच क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Banking से रिलेटेड। ठीक है जी, ऑलरेडी हम पांच क्वेश्चंस पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो आज आपका Banking 2 है जिसमें हम पांच और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। बट शुरू करने से पहले जो लास्ट सेशन में आपका जो Banking का सेशन था, जहां पर मेरे एंड से गलतियां हुई थी, पहले हम वो एड्रेस कर लेते हैं। ठीक है जी, कमर्शियल बैंक की लायबिलिटी से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें आपको चार ऑप्शन दी गई थी, जिसमें से यहाँ पर आपकी फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, जिसमें मैंने advances from the central bank वहां पर इंक्लूड नहीं किया था, तो माफी चाहूंगा इस चीज़ की, ये आपका इंक्लूड किया जाएगा as a liabilities for the commercial bank. ठीक है जी, उसके अलावा आपके कुछ यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी स्टांसेस के बारे में भी बात की गई थी, तीन आपको ऑप्शन दी गई थी, बताना था आपको कि इन पेयर्स में से कौन कौन से इनकरेक्ट हैं। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपका फर्स्ट पेयर ही इनकरेक्ट है, जो आपका हॉकी स्टांस है बेसिकली वहां पर भी आपके जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो ऊपर बढ़ाए जाते हैं। ठीक है जी, तो ये आपकी बिल्कुल करेक्ट थी इस यहाँ पर। तो I hope यहाँ पर आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई हों। स्टिल अगर आपको चीज़ें क्लियर नहीं हुई हों तो आप रमेश सिंह भी फॉलो कर सकते हैं, या आप जनरली हम कोशिश भी करेंगे कि इन मॉनेटरी पॉलिसी स्टांसेस पर आपका टू मिनट का एक सेशन भी कंडक्ट किया जाए। But first of all I apologise for my behalf कि यहाँ पर मैंने आपको गलत इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की। ठीक है जी, हम आगे से अवॉइड करेंगे इस तरीके की मिसकम्युनिकेशन। तो बढ़ते हैं आज के Pre-Mix की ओर। पहला क्वेश्चन देखते हैं जहां पर पेमेंट बैंक के बारे में बात की जा रही है। ठीक है जी, दी गई है यहाँ पर आपको तीन स्टेटमेंट्स आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी यहाँ पर करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में कह रहे हैं कि जो आइडिया है पेमेंट बैंक का वो बेसिकली कहाँ से शुरू हुआ कि जो नरसिम्हन कमेटी थी उनकी जो रिकमेंडेशंस थी वहां से बेसिकली उसके बेसिस रखे गए। सेकंड में कह रहे हैं जो पेमेंट बैंक हैं वो एक्सेप्ट कर सकते हैं डिमांड डिपॉजिट्स भी और टाइम डिपॉजिट्स भी। और थर्ड में कह रहे हैं जो आपका डिपॉजिट लिमिट है किसी भी इंडिविजुअल अकाउंट के लिए वो दो लाख रुपए है। तो ये आपकी तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं पेमेंट बैंक से रिलेटेड, बताइए इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली जो ये रिकमेंडेशंस हैं ये नरसिम्हन कमेटी द्वारा प्रोवाइड नहीं की गई थी और बेसिकली यहाँ पर ये टाइम डिपॉजिट भी एक्सेप्ट नहीं कर सकते। ठीक है जी, तो यहाँ आपकी सिर्फ और सिर्फ थर्ड स्टेटमेंट ही करेक्ट है। डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो हमारी एक कमेटी थी, committee on comprehensive financial services for small businesses and low income households, जो कि डॉक्टर नचिकेत मोर द्वारा यहाँ पर हेड की गई थी, तो उनके द्वारा यहाँ पर रिकमेंडेशंस रखी गई थी कि पेमेंट बैंक्स की स्थापना की जा सके। तो पेमेंट बैंक्स का बेसिकली फंक्शन क्या है, क्यों इतने सारे जब ऑलरेडी बैंक्स हैं हमारे अवेलेबल, तो पेमेंट बैंक्स एक नया बैंक लगाने की क्या जरूरत पड़ी? क्योंकि जो हमारे weaker section of the society हैं, जो कि अभी भी हमारे डिजिटल Banking में इंक्लूड नहीं किए जा चुके हैं, तो बेसिकली उन्हें ही हमारे डिजिटल Banking में इंक्लूड करने के लिए पेमेंट बैंक्स का वहां पर आपका सेटअप किया गया। ठीक है जी, कि इसमें इस तरीके के आपके बेसिकली अकाउंट्स क्रिएट किए जाएंगे जो कि बेसिकली आपके लोअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को बिलोंग करेंगे कि उतनी इतनी इनकी अर्निंग नहीं है बट स्टिल उनको हमारे Banking सिस्टम में इंक्लूड करना है, तो इसीलिए यहाँ पर पेमेंट बैंक्स आपके शुरू किए गए। किस तरीके से इसने परफॉर्म किया वो भी देखेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर कमेटी ने देखा क्या पेमेंट नेटवर्क है, क्या यूनिवर्सल एक्सेस टू सेविंग्स का जो इश्यूज हैं क्या सभी को प्रोवाइड किया जा रहा है नहीं, तो वहीं से उन्होंने रिकमेंड किया प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट इशूअर्स, ठीक है जी, कि उन्हें अप्लाई करना चाहिए for the payment bank licence और यहाँ पर बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स के तौर पर भी उन्हें बेसिकली अप्लाई कर सकते हैं। तो उसी के चलते जो आपके पेमेंट बैंक्स हैं वो रजिस्टर किए जाते हैं as a public limited company under the Companies Act of 2013, और जो उनका लाइसेंस है वो आपका section 22 of the Banking Regulation Act of 1949 के तहत यहाँ पर इशू किया जाता है। ठीक है जी, तो क्या रूल्स एंड रेगुलेशन इनको फॉलो करने हैं पेमेंट बैंक्स को, तो ये सभी आपके एक्ट्स यहाँ पर बताए गए हैं जिसके आधार पर ये काम करते हैं। ठीक है जी, एग्जाम्पल के तौर पर बात करें तो एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक हो गया, फिर आपका पेटीएम पेमेंट बैंक हो गया, तो ये सभी आपके पेमेंट बैंक में ही आते हैं। तो अब क्या है कि आरबीआई ने रिसेंटली अप्रैल 2021 में कि देखा कि जितने भी आपके पेमेंट बैंक्स हैं, क्या इनकी जो ऑब्जेक्टिव थी जिसके आधार पर इनकी स्थापना की गई थी, क्या ये ऑब्जेक्टिव पूरा कर पा रहे हैं, क्या इनकी परफॉर्मेंस है, उसे ही इवेल्युएट करने के बाद जो यहाँ पर डिपॉजिट की लिमिट थी वो रेज कर दी गई 1 लाख से अब 2 लाख पे। ठीक है जी, फंक्शंस के बारे में तो जैसे कि हमने बात कर ही ली है कि आपके एटीएम्स भी यहाँ पर स्थापित कर सकते हैं, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट की तरह एक्ट कर सकते हैं, ब्रांचेस सेटअप कर सकते हैं, ठीक है जी, और साथ के साथ आपके करंट डिपॉजिट भी एक्सेप्ट कर सकते हैं, सेविंग डिपॉजिट जो आपके सेविंग बैंक डिपॉजिट है इंडिविजुअल से वो भी एक्सेप्ट कर सकते हैं। बट क्या नहीं कर सकते कि पहली बात तो किसी भी प्रकार की जो आपकी एनबीएफसी की सर्विसेज हैं, एक्टिविटीज़ हैं, उसमें एंगेज नहीं हो सकते, साथ के साथ टाइम डिपॉजिट यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं कर सकते और एनआरआई डिपॉजिट भी ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते। ठीक है जी, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है पेमेंट बैंक से रिलेटेड। सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप आपने करेक्टली मार्क किया हो। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ई रूपी, ई रूपी से रिलेटेड अब आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी यहाँ पर करेक्ट हैं। ठीक है जी, पहले भी डिस्कस किया हमने जब आपका ये लॉन्च किया गया था, बट एक बार दोबारा देख लेते हैं। पहले में कह रहे हैं आपका कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस इंस्ट्रूमेंट है फॉर डिजिटल पेमेंट वाउचर, जिसमें बेनिफिशियरी को उनके फोन में एसएमएस या क्यूआर कोड की फॉर्म में ये प्रोवाइड किया जाएगा। सेकंड में कह रहे हैं एनपीसीआई द्वारा ये डेवलप किया गया है, National Payments Corporation of India द्वारा। तो दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताइए इन दोनों में से कौन कौन सी करेक्ट हैं। ई रूपी से रिलेटेड फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं। डिस्कस कर लेते हैं कि बेसिकली जो आपका ई रूपी का ये जो पूरा फंडा है, क्या जरूरत पड़ी कि ऑलरेडी यूपीआई हमारा यूज किया जा रहा है, सरकार द्वारा भी यहाँ पर लॉन्च किया गया है, तो अब एक ई रूपी दोबारा से क्या नई चीज यहाँ पर ऐड की गई है, किस तरीके से डिजिटल पेमेंट में हेल्प करेगा। तो एक तरीके का ये आपको डिजिटल वाउचर यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है कि जितनी भी हमारी सब्सिडीज हैं या हम कह सकते हैं जितने भी आपके इस तरीके की फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं, उन्हें यहाँ पर अच्छे से वो उनका जो हम कह सकते हैं बेनिफिट बेनिफिशरीज तक पहुंचे, तो वहां पर ई रुपी का यहाँ पर फंडा यूज किया गया है कि बेसिकली क्या है कि कोई व्यक्ति है मान लीजिए यहाँ पर जो कि सरकार के एम्प्लॉय भी हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पर समझ लीजिए कि उन्हें हॉस्पिटल जाना है, खुदा ना खास्ता किसी को ज़रूरत ना पड़े बट उन्हें जाना पड़ गया वहाँ पर। अब वहाँ पर वो सरकार से जनरली क्या करते हैं, रिम्बर्समेंट के लिए भी फाइल करते हैं। अगर उनका जितना भी खर्चा आ रहा है वो सरकार को कहेंगे जी देखिए मैं तो आपका एम्प्लॉय हूँ, और सरकार इस तरीके की फैसिलिटी भी उन्हें प्रोवाइड करती है कि जी हाँ आप अपना पैसा रिम्बर्स करा सकते हैं। बट सरकार ने क्या कहा, सरकार ने इन्हें ई रुपी यहाँ पर इशू कर दिया, एक वाउचर इशू कर दिया कि जी देखिए भाई साहब आप जाके ये वाउचर हॉस्पिटल में दिखा सकते हैं, आपको किसी प्रकार की सर्विसेज लेनी है हॉस्पिटल में दिखाइए, वहां पर इसे रिडीम करवा दिए और हॉस्पिटल इन रिटर्न उन्हें वो सर्विसेज वहां पर प्रोवाइड करेगा। ठीक है जी, तो एक तरीके से कैशलेस भी है, वन टाइम है और कॉन्टैक्टलेस भी यहाँ पर ये आपका पेमेंट मेथड डेवलप किया गया है। तो यही बेसिकली आपका इस तरीके से ई रुपी वाउचर यहाँ पर काम करेगा। ठीक है जी, तो वही चीज़ आपको बताई भी है किस तरीके से आपका काम करेगा, आप देख सकते हैं अपने नोट्स में। एनपीसीआई द्वारा ये आपका डेवलप किया गया है, उनके द्वारा ही यहाँ पर बेसिकली जो ये पूरा वाउचर बेस्ड पेमेंट सिस्टम है ये तैयार किया गया है। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको डायरेक्टली पूछा सकता है फैक्ट्स के फॉर्मेट में। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन, लिक्विडिटी ट्रैप से रिलेटेड अब आपको यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताना है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको उसी के लिए प्रोवाइड किए गए हैं। स्टेटमेंट्स देख लेते हैं। पहले में कह रहे हैं कि लिक्विडिटी ट्रैप क्या है, एक्सपेंशनरी इकोनॉमिक सिचुएशन है जहां पर इंटरेस्ट रेट्स आपके काफी हाई रहते हैं। सेकंड में कह रहे हैं इन सच सिचुएशन जो जनता रहती है वो क्या करती है, ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्ट करती है क्योंकि इंटरेस्ट रेट्स आपके हाई हैं और कम सेव करती है। तो दो स्टेटमेंट्स आपको यहां पर दी गई हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, बताइए इन दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी यहां पर करेक्ट हैं। फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहां पर आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट है कि बेसिकली जो लिक्विडिटी ट्रैप है इसमें क्या रहता है कि जो आपके इंटरेस्ट रेट्स हैं वो बहुत ज्यादा कम हो जाते हैं। कि जो ये जो टर्म है ये किसके द्वारा की गई थी, जॉन मेनार्ड कीन्स द्वारा यहाँ पर डिस्क्राइब की गई थी कि एक तरह की कॉन्ट्रैक्शनरी इकोनॉमिक सिचुएशन है कि जिसमें कंज्यूमर्स क्या करते हैं कि जितने भी आपके बॉन्ड या इन्वेस्टमेंट्स हैं उन्हें चूज नहीं करते, अवॉइड करते हैं और अपना जो पैसा है उसे सेव करके रखते हैं। ठीक है जी, ये सोचते हुए कि इंटरेस्ट रेट्स आपके कुछ टाइम बाद बढ़ जाएंगे कि अभी तो कम है, क्यों इन्वेस्ट करें, हमें तो इतना फायदा होगा ही नहीं, और जो आपके सेविंग रेट्स है वो काफी ज्यादा हाई हो जाते हैं जैसे जैसे जनता सेव करती जाती है। ठीक है जी, और उसके बाद इंटरेस्ट रेट्स और ज्यादा कम हो जाते हैं। तो मतलब एक तरीके से यहाँ पर साइकिल डेवलप हो जाती है कि पहले इंटरेस्ट रेट कम होंगे, जनता को लगेगा जी नहीं अभी तो इन्वेस्ट नहीं करना, वो और ज़्यादा सेव करेंगे, फिर और इंटरेस्ट रेट कम कम हो जाते हैं, फिर उसी तरीके से आपका यहाँ पर ट्रैप ये डेवलप हो जाता है, लिक्विडिटी ट्रैप। ठीक है जी, तो बेसिकली कैसे बाहर आ सकते हैं लिक्विडिटी ट्रैप से कि या तो आप जो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है कि जो लोन्स आपके सरकार द्वारा या जो भी बैंक द्वारा यहाँ पर इशू किए जा रहे हैं उन्हें और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाया जाए, ताकि जनता ये थोड़ा सोचे कि देखिए ये सही, सही समय है, लोन्स हमें सस्ते मिल रहे हैं तो क्यों ना हम यहाँ से लोन ले लें और जो हमें इन्वेस्टमेंट करनी थी हम वो क्यों ना कर लें, ठीक है जी। और जो उनका ऑलरेडी एस्टैब्लिश बिजनेस है क्यों ना उसे एक्सपैंड किया जाए। तो ये भी एक तरीका है जिसके चलते वो जनता को मोटिवेट कर सकते हैं ज़्यादा ज़्यादा इन्वेस्ट कीजिए। उसके अलावा आपका हेलीकॉप्टर ड्रॉप की भी ऑप्शन रहती है जो कि मिल्टन फ्रीडमैन द्वारा यहाँ पर सजेस्ट की गई थी कि डायरेक्टली पैसा भेज दो कंज्यूमर्स को, कि कोई आपको इंटरमीडिएरी जो आपके बैंक से उनकी यूज नहीं करनी है, डायरेक्टली पैसा वहां पर भेज सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, जनता को भी लगेगा कि पैसा तो आ रहा है, क्यों सेव करना है, खर्चा करते हैं, ठीक है जी। तो ये बेसिक बेसिक से ऑप्शंस हैं जो कि यूज किए जा सकते हैं। इसके अलावा आपका quantitative easing to increase the money supply with the banks to lend more, वो यूज किया जाता है, बट उसके चलते आपकी इन्फ्लेशन भी बढ़ सकती है, ठीक है जी। तो यही बेसिक चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्वेश्चन आपको इस तरीके से पूछ सकते हैं कि बताइए कौन कौन सी ऑप्शन है जिसके तरीके से लिक्विडिटी ट्रैप से बाहर आ जा सकता है। तो आई होप आपने करेक्टली मार्क किया उस क्वेश्चन को। फोर्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, MCLR, marginal cost of funds based lending rate. अब इससे रिलेटेड आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स यहाँ पर इनकरेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट देख लेते हैं, परसेंटेज है ऑफ द लेंडिंग अमाउंट जो कि बोरोअर को डिपॉजिट करना है लोन अकाउंट में ताकि उन्हें वहां से लोन ले सकें। सेकंड में कह रहे हैं जो मेथडोलॉजी है एमसीएलआर को कैलकुलेट करने के लिए वो बैंक्स बोर्ड ब्यूरो द्वारा वहां पर डिटरमिन की जाती है। दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, इनकरेक्ट बतानी है कौन कौन सी हैं, थोड़ा सोचिए, करेक्ट ऑप्शन यहां पर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो बेसिकली यहां पर आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट हैं। एमसीएलआर बेसिकली क्या फंडा क्या है, क्या ये यहाँ पर यूज क्यों किया जाता है, क्या बेसिक साइज का ऑब्जेक्टिव है, तो वो डिस्कस कर लेते हैं। एक इंटरनल बेंचमार्क है, एक रेफरेंस रेट है जो कि बैंक द्वारा यहाँ पर यूज किया जाता है कि बेसिकली डिस्क्राइब करता है कि by which the minimum interest rate for loans is determined by the bank. ठीक है जी। तो एमसीएलआर के आधार पर डिसाइड किया जाता है कितना मिनिमम इंटरेस्ट वहां पर सेट किया जाएगा, किसके आधार पर, ऑन द मार्जिनल कॉस्ट और द एडिशनल और incremental cost for arranging one more rupee to the prospective borrower. ठीक है जी। ये जो मेथडोलॉजी है ये आपकी आरबीआई द्वारा यूज की गई थी फर्स्ट अप्रैल 2016 से, और उसी के चलते अब आपके ये यूज भी किया जा रहा है अभी तक। ठीक है जी। जितने भी आपके लोन्स रहेंगे जो कि बैंक्स द्वारा वहां पर प्राइस किए जाएंगे वो एमसीएलआर के आधार पर ही वहां पर रखे जाएंगे, जो कि एक इंटरनल बेंचमार्क का वहां पर काम करेगा। तो बेसिकली इसमें क्या है कि जो हमारा Banking सिस्टम है उसे और ज़्यादा ट्रांसपेरेंट करने के लिए भी इंप्लीमेंट किया गया है। और जो यहाँ पर क्या रहेगा, जो एंड बोरोवर्स हैं, ठीक है जी, वो भी इंजॉय कर सकते हैं बेनिफिट्स जो कि आपके एसोसिएटेड हैं with the repo rate cuts by the Reserve Bank of India, ठीक है जी। तो एमसीएलआर वो भी इंश्योर करेगा। उसके अलावा आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि क्या क्या प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव्स थे आपके इस तरीके के एमसीएलआर बेस्ड लेंडिंग रेट के, तो वो भी इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि पहली बात तो ट्रांसपेरेंसी के बारे में हमने बात की, फिर ये आपकी कि ensuring the availability of bad loans at rates that fair to the both lenders and borrowers, ठीक है जी। तो ये बेसिक बेसिक से पॉइंट्स हैं जो कि आपको जो आप पीडीएफ रहेगी वहां से आप बोरो कर सकते हैं और अपने नोट्स में कंपाइल कर सकते हैं। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आज का लास्ट और फाइनल क्वेश्चन, जहां पर लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के बारे में बात की जा रही है। कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, बताना है इनमें से कौन-कौन सी करेक्ट हैं, और उसी के चलते चार कोड्स आपको यहां पर प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में कह रहे हैं कि ये जो फैसिलिटी है ये आरबीआई द्वारा एक्सटेंड की जा रही है शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स के लिए एंड आरआरबीज के लिए, ताकि वो लिक्विडिटी अवेल कर सकें जब उन्हें जरूरत पड़े। सेकंड में कह रहे हैं जो आपके रेपोज और रिवर्स रेपोज हैं वो टूल्स यूज किए जाते हैं to perform the operation of LAF. तो यहाँ आपको दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, थोड़ा सोचिए, बताइए इन दोनों में से कौन कौन सी करेक्ट हैं। डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपकी सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है कि ये जो आपका शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स को तो एक्सटेंड की गई है, बट आरआरबीज इसमें से एक्सक्लूडेड हैं, ठीक है जी। तो क्या है एलएएफ बेसिक्स ऑब्जेक्टिव, अगर हम देखें क्यों ये आपका ये टूल यहाँ पर फैसिलिटी यूज की जाती है, तो यहाँ पर आरबीआई द्वारा ये फैसिलिटी एक्सटेंड की गई। पहली बात तो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स को, जिसमें आपके आरआरबीज एक्सक्लूड कर दिए गए, साथ ही साथ प्राइमरी डीलर्स को जिन्हें लिक्विडिटी अवेल करनी है इन केस ऑफ रिक्वायरमेंट और park excess funds with the RBI in case of excess liquidity on an overnight basis, ठीक है जी। तो कैसे कर सकते हैं कि वहां पर जो सरकारी सिक्योरिटीज को वो कोलैटरल के तौर पर यूज कर सकते हैं आरबीआई के साथ, जिसमें कि आपकी स्टेट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी इंक्लूडेड रहेंगी। तो बेसिक्स ऑब्जेक्टिव क्या है कि आरबीआई यहां पर हेल्प करता है कि बैंक्स के जो अगर मिसमैचेस हो रहे हैं लिक्विडिटी के उनके शीट्स में, ठीक है जी, फ्रिक्शनल लिक्विडिटी डेफिसिट या सरप्लस की वजह से, तो वो उन्हें एडजस्ट करने में हेल्प करेगा डे टू डे बेसिस में, ठीक है जी। वही चीज आपकी यहाँ पर बताई भी गई है, लिक्विडिटी मैनेजमेंट में हेल्प करेगा डे टू डे बेसिस में। तो यही आज के आपके पांच क्वेश्चंस थे, और बेसिकली जो हमने पांच क्वेश्चन आज डिस्कस किए हैं उसमें जो आपके Banking से रिलेटेड जो अभी टोटल आपके दस क्वेश्चंस हो चुके हैं, तो कोशिश यही है कि आपके मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स यहाँ पर कवर किए जा सकें, ठीक है जी। और आगे बढ़ते हुए भी हम इसी तरीके से हर एक थीम से पांच क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ही। अगर कहीं ज़रूरत पड़ेगी कि आपको ये इंपॉर्टेंट थीम है या इससे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं या इसका ज़्यादा सिलेबस है, तो वहाँ पर वैसे ही Banking की तरह हम वहाँ पर भी दस क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है जी। तो अगला सेशन आपका एनवायरनमेंट का होने वाला है, जहाँ पर आपको बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड पांच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा वो सेक्शन सेगमेंट आप पर्टिकुलरली, ठीक है जी। और जो हमारा दो हज़ार बाईस का टारगेट है कि हमें हज़ार क्वेश्चंस तो पहले अटेम्प्ट करने ही हैं, वो हम डेफिनेटली अचीव करेंगे। और मोर ओवर जैसे कि आपके हज़ार से ज़्यादा भी हो जाएंगे कि बीच बीच में हम कुछ स्पेशल सेशंस भी ले लेंगे जहाँ पर पांच क्वेश्चन तो डिस्कस करेंगे, बट साथ साथ कुछ बोनस क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। और हमारी स्लीपी की पूरी टीम की तरफ से आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। त्यौहार का माहौल है, एंजॉय भी करना है, ग्रीन दिवाली भी सेलिब्रेट करनी है, बट साथ के साथ प्रिपरेशन के साथ भी टच में रहना है। जनरली क्या रहता है कि एक टेंडेंसी रहती है कि जब भी त्यौहार आते हैं, हम घर जाते हैं या फिर हम रिश्तेदारों से मिलते हैं, तो हम थोड़ा पढ़ाई से दूर हो जाते हैं। तो एंजॉय भी साथ में करना है, बट साथ साथ पढ़ाई से भी टच में रहना है, ताकि जो हमारी प्रिपरेशन है वो कंसिस्टेंट रहे और जो हमारी पूरा ये जो जर्नी है इसमें किसी भी तरीके की अड़चन आगे जाके नहीं आए, ठीक है जी। सिलेबस भी टाइम से हमें पूरा कवर करना है। So that will be all. All the very best, wish you very happy Diwali and have a good night.